SunilWagh इनका सवाल है कि नर्वस ब्रेकडाउन होने के बाद में जो भी हमारा जीवन में नुकसान होता है तो उसके कैसे, उसको कैसे सुधारा जाए। देखिए, नर्वस ब्रेकडाउन एक बार होने के बाद में आपको तो ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत होती है, अच्छे गाइडेंस की ज़रूरत होती है, उसके बाद में आपका जीवन नॉर्मल हो सकता है। तो जीवन में नुकसान तो होते ही रहता है, अलग-अलग कारणों से नुकसान होता है। अब नर्वस ब्रेकडाउन आपका हुआ तो वो तो कोई कारण से तो हुआ नहीं है, वो आपकी मनोभूमिका के कारण, जिस ढंग से आप विचार करते हो उस कारण आपका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है। तो आपकी सोच गलत है, एटीट्यूड्स गलत है, उसको हमने सुधारना चाहिए। तो ये हमने नया अवसर मानना चाहिए कि मेरे जीवन में एक अच्छी, बहुत ही अच्छी जिंदगी आगे है, नई जिंदगी जीने का यह अवसर है। ये जो चांस मुझे मिला है उसका मैंने सही मायने में उपयोग कर लेना चाहिए। उसके लिए मैंने अपने आप के एटीट्यूड्स बदलने चाहिए, विचार करने की प्रक्रिया बदलनी चाहिए, अपना व्यक्तित्व बदलना चाहिए और नया जीवन नए ढर्रे से, नए तरीके से, अच्छे ढंग से जीने की कोशिश करनी चाहिए। पुराना जो नुकसान हुआ है हुआ है, ये नुकसान माने तो नुकसान है, नहीं तो ये नया चांस है। जिंदगी में आदमी जो भी विजयी होता है, यशस्वी होता है, सक्सेसफुल होता है, कौन होता है? वही होता है जो अपने अनसक्सेस को सीखता है, यानी अनसक्सेस से सीखता है, अनसक्सेस को एक चांस मानता है, आगे बढ़ने का अवसर मानता है, वही आदमी आगे चलकर बहुत अच्छे ढंग से अपने जीवन में यशस्वी होता है। इस दुनिया में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो अपने जीवन में कभी अयशस्वी नहीं हुआ, अनसक्सेसफुल नहीं हुआ, हमेशा यशस्वी हुआ है, हमेशा सक्सेसफुल हुआ है। ऐसा कोई व्यक्ति इस दुनिया में नहीं होता है। जो अपने जीवन के अनसक्सेस को एक अवसर मानता है, उसमें से आगे चलने की कोशिश करता है, सीखता है, पुरानी गलतियां टालते जाता है, वही आगे चलकर सक्सेस होता है। तो हमने भी इस ढंग से इस बारे में सोचना चाहिए कि समझो हमारे जीवन में अगर ब्रेकडाउन आया तो उसके पीछे का कारण था मेरी गलत सोच, गलत विचारधारा, गलत एटीट्यूड्स। तो मैं मेरा पूरा व्यक्तित्व ही बदलूंगा, नए ढंग से सोचूंगा, नए एटीट्यूड्स अपने जीवन में मैं स्वीकारूंगा, नया व्यक्तित्व अपना बनाऊंगा और नया जीवन नए अच्छे ढंग से आगे मैं जीऊंगा।
पुरानी बातों को, जो भी पुरानी बातें हैं, नुकसान हुआ है, उसको भूल जाऊंगा। और ये सामर्थ्य इंसानी मस्तिष्क में, हमारे ब्रेन में, हमारे माइंड में होता है। यही तो इंसान की सबसे बड़ी खासियत है। वो फिनिक्स पक्षी जैसा राखों, राख में से खड़ा हो सकता है। फिनिक्स पक्षी जैसा राख में से खड़ा होता है, उस ढंग से हम खड़े हो सकते हैं। यही हमारी सबसे बड़ी खासियत है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।